नमस्कार, Dainik Shiv Times में आप सबका स्वागत है। मैं रश्मि शर्मा एक बड़ी खबर लेकर अपने व्यूअर के समक्ष हाजिर हुए। जिस तरह से लगातार ट्विटर की बात करें, ट्विटर हैंडल से और साथ ही साथ सोशल मीडिया पर लगातार ये खबर वायरल हो रही। वायरल खबर ये है कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी को लेकर ये बड़ी खबर जो आ रही है, कहीं ना कहीं पूरा देश आज ये इसके आलोचना कर रहा है कि आखिर देश के प्रधानमंत्री जी का रास्ता क्यों रोका गया और जो हमने कैप्शन डाला है, आखिर क्यों कहे ये शब्द माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी ने कि Apne CM को thanx कहना कि Bathinda Airport तक मैं जिंदा लौट पाया। आखिर क्यों कहे शब्द ये? इसी शब्दों को लेकर इस समय सोशल मीडिया पर लगातार एक जंग छिड़ गई है कि प्रधानमंत्री जी के साथ इस तरह का व्यवहार होना वाकई निंदनीय है। ये खबर बताना चाहेंगे कि नरेंद्र, माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की रैली थी पंजाब में और जिस तरह से आप देख रहे हैं मौसम ने लगातार करवट बदली है और उसी करवट के चलते बर्फ, जो बर्फबारी भी हो रही है और जम्मू की बात करें, जम्मू कश्मीर के इलाकों में बारिश की भी लगातार जो बारिश लगातार हो रही है। और वहीं पर जिस तरह से पंजाब की बात करें, पंजाब में जो कि प्रधानमंत्री जी के रैली को संबोधित करने वाले थे, जिसके चलते मौसम की करवट बदली तो उस रैली को स्थगित करना पड़ा। वहीं दूसरी तरफ प्रधानमंत्री जी ने हुसैनी वाली यानी कि जो कि वहाँ पर मार्टियर्स मेमोरियल वहाँ जाने का अनु यानी जाने का सोचा और वहीं पर बात करें तो फ्लाईओवर के ऊपर प्रधानमंत्री जी का काफिला जो कि 15 से लेकर 20 मिनट तक रोका गया। आखिर ये देश के प्रधानमंत्री जी है, उन प्रदर्शनकारी वहां पहुंचे और उन्होंने उस काफिले को रोका। सरकार किसी की भी हो, पर देश के प्रधानमंत्री के साथ इस तरह का व्यवहार किस तरफ लेकर जाता है, ये आम जनता अपने कमेंट्स में ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट दीजिए, क्योंकि इस समय पूरे देश में हलचल हो चुकी है। एक खबर एक आग की तरह फैलती जा रही है कि आखिर क्यों रोका गया प्रधानमंत्री जी का काफिला फ्लाईओवर के ऊपर 15 से 20 मिनट तक। और साथ ही साथ ये शब्द जो प्रधानमंत्री जी के थे कि Apne CM को thanx कहना कि Bathinda Airport तक मैं जिंदा लौट पाया, क्या दर्शाता है इस मैसेज के पीछे कितने गहरे गहरा जो कि अर्थ होगा कि क्यों ऐसे प्रधानमंत्री जी ने ये शब्द के। कहीं ना कहीं जो पंजाब सरकार की साफ तौर पर विफलता नजर आ रही है कि आखिर उनके नाक तले एक प्रधा-, देश के प्रधानमंत्री का काफिला रोकना ये कहाँ तक सही है, और वो भी 15 से 20 मिनट तक। तो उसी के बाद प्रधानमंत्री जी के ये शब्द कहीं ना कहीं देशवासियों के दिल में इस समय घर कर गए हैं और पूरे देश में आज देख रहे हैं कि पूरी तरह से आज ट्विटर की बात करें तो ट्विटर पर मैसेजेस की, ट्विटर पर इनके खिलाफ की लगातार बौछार हो रही है। बार बार हम ये कहेंगे कि मीडिया कर्मी किसी भी पार्टी के नहीं होते, मीडिया किसी भी पॉलिटिकल सियासी पार्टी से एफिलिएटेड नहीं होता, पर बात जब देश की आती है, देश के प्रधानमंत्री की आती है, हम भी वो चीज़ों को, सत्य को सामने लाने में पीछे नहीं हटेंगे। एक बड़ी दुखद ही घटना कहेंगे या खबर कहेंगे कि आखिर क्यों कहना पड़ा देश के, भारत देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को कि शुक्र का thanks करना अपने CM को। जो एग्जैक्ट शब्द कहे वही बताएंगे। Thanks कहना अपने CM को कि Bathinda Airport तक मैं जिंदा लौट पाया। यानी हालात किस तरह के थे कि प्रधानमंत्री जी को ऐसे शब्द कहने पड़े, पर कहीं ना कहीं पूरा देश आज निंदनीय यानी कि शर्मसार ये जो हादसा हुआ या ये कहीं घटना हुई है, इस घटनाक्रम को लेते ही, देखते ही या सुनते ही पूरे देश में आज इस समय हलचल मच गई है कि आखिर क्यों रोका गया प्रधानमंत्री जी का काफिला। आखिर कहाँ थी वहाँ की सरकार, सोई थी क्या, वहाँ की प्रशासन सोया था कि प्रधानमंत्री जी का जो काफिला रोका गया है। और साथ ही साथ कहेंगे जिस तरह से आप देख रहे हैं कि उन्होंने एक रैली को संबोधित करना था प्रधानमंत्री जी ने, उसी के बाद जब मौसम की खराबी के कारण वो रैली को स्थगित करना पड़ा, उसी के साथ उन्होंने इच्छा जताई कि वो मार्टियर्स मेमोरियल जाएंगे जो कि हुसैनीवाला में पड़ता है और लगभग 3 घंटे का रास्ता था, पर 15 मिनट की अभी दूरी तय की थी कि काफिले को रोका गया, प्रदर्शनकारी वहां पहुंचे। और साथ ही साथ और प्रधानमंत्री जी का जब वहां से, क्योंकि जिस तरह से आप जानते हैं कि हेलीकॉप्टर या फ्लाइट्स का भी कोई भी प्रबंध, क्योंकि इस मौसम की खराबी के चलते सारे ही इस समय ठप पड़े हैं, तो उसी की मद्देनजर रखते हुए प्रधानमंत्री जी बाय रोड जा रहे थे। और वहीं दूसरी तरफ ये कहें कि इस तरह का हादसा होना, इस तरह की बात सामने होना, कहीं ना कहीं ये जताता कि आखिर कैसे खबर पहुंची कि प्रधानमंत्री जी का काफिला इस तरह से जा रहा है। ये कहेंगे कि इस तरह की चीज़ें वाकई ही निंदनीय है कि देश के प्रधानमंत्री जी के साथ कहीं ना कहीं इस तरह का व्यवहार किस तरफ इशारा करता है, ये आप भी भली भांति समझते हैं, हम भी समझते हैं। पर आज एक बहुत ही दुखद खबर है, ये दुखद घटना है कि पंजाब प्रशासन और पंजाब सरकार के नाक तले माननीय प्रधानमंत्री जी का काफिला 15 से 20 मिनट तक रोका गया। आखिर क्या कारण था उस काफिले को रोकने का, वहां पर क्यों प्रशासन नहीं था? क्योंकि अगर जरा सा जैम भी लगता है तो प्रशासन हरकत में आता है, वहां की पुलिस हरकत में आ जाती है। तो इसी तरह अगर प्रधानमंत्री जी का 15 से 20 मिनट तक काफिला रोका गया तो कहाँ था वहां का पुलिस प्रशासन, कहाँ की, कहाँ थी वहां की सरकार, क्या सोई थी? क्योंकि प्रधानमंत्री देश के प्रधानमंत्री हैं। तो कहीं ना कहीं आज पूरे देश में इस समय इसी चीज को लेकर आम जनता में रोष है और पूरा देश यही कह रहा है कि वो अपने प्रधानमंत्री जी के साथ हैं। फिलहाल ये अभी की बड़ी खबर है कि ये कहेंगे कि पंजाब सरकार की और साथ ही साथ वहां की पुलिस की नाकामी विफलता सामने आई है कि एक प्रधानमंत्री, देश के प्रधानमंत्री जी और जिनके ये शब्द कहना कि अपने CM से जाकर ये कहना, thanks कहना कि मैं Bathinda Airport तक जिंदा लौट आया हूं। आखिर क्या इसके पीछे का कारण था कि क्या स्थितियां थी जिसके चलते प्रधानमंत्री जी को ये शब्द इस्तेमाल करने पड़े।
आज पूरा देश इस चीज़ की खिलाफत कर रहा है और जवाबदेही भी होगी जो कि पंजाब एडमिनिस्ट्रेशन की, पंजाब सरकार की, वहाँ के पुलिस की होगी जिम्मेदारी कि आखिर क्यों ऐसा हुआ और कौन लोग थे जिन्होंने ये काफिला रोकने की कोशिश की 15 से 20 मिनट तक और क्यों कहे ये शब्द प्रधानमंत्री जी ने। अपने कमेंट जरूर कमेंट बॉक्स में दीजिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए क्योंकि आज पूरा देश इससे प्रधानमंत्री जी के साथ खड़ा है और पूरा देश आज यही कह रहा है। हर तरफ आप देखिए कमेंट्स की बौछार है, हर तरफ यही चीज़ वायरल हो रही है कि आखिर क्यों शब्द कहे प्रधानमंत्री जी ने, और ट्विटर पर तो बौछार हो रही है और साथ ही साथ पूरा देश आज सोशल मीडिया के माध्यम से ये प्रधानमंत्री जी को कह रहा है कि हम प्रधानमंत्री जी के साथ हैं। और निंदनीय ये कि जनता कह रही है, हम नहीं कह रहे, जनता के लगातार व्यू आ रहे हैं कि एक प्रधानमंत्री जी के साथ इस तरह का व्यवहार होना और वो भी प्रिवेसी को लीक होना किस तरह से, किस तरफ दर्शाता कि पहले से किसी को खबर थी कि उनका काफिला इस ओर से गुजरने वाला तो रोका जाएगा, आखिर किस तरह से पहुंचे वहां प्रदर्शनकारी, ये बहुत बड़ा सवाल पंजाब सरकार पर और साथ साथ वहां के पुलिस प्रशासन पर खड़ा होता है। अपने कमेंट जरूर कमेंट बॉक्स में दीजिए, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, जुड़े रहिए ऐसे ही हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।